हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tet Fact Academy में। मैं हूं शशिकांत राय और यहां पर आज हम बात करने के लिए उपस्थित हुए हैं चौरानवे शिक्षक बहाली से संबंधित जो niyojan पत्र का वितरण होना है उसके बारे में जो है खबर आ गई है, लेकिन ये खबर अभी भी स्पष्ट नहीं है। आ, मैं इसे संभावना ही कहूँगा कि अभी भी जो है बिहार शिक्षा विभाग की जो मीटिंग हुई थी उसका जो कोई फैसला है वो सही से निकल के नहीं आया है। अब न्यूज़ पत्र में जो प्रकाशित हो रही है खबर, उस पर भी मुझे संदेह है कि हो सकता है ये खबर जो है अपनी तरफ से प्रकाशित कर दी गई हो या कहीं से कोई लीकेज हुई हो या कुछ ऐसा सुनने में आया होगा कि किसी पर्टिकुलर सर्टिफिकेट को आधार मान करके जो है niyojan पत्र वितरण कार्यक्रम किया जाए। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि अभी जो खबर आई है वो सही है। ठीक है, ये संभावना बेस खबर है। फिलहाल मैं जो खबर यहाँ पे आपको देने वाला हूँ वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है कि वही काम होना है। तो जो भी शिक्षक अभ्यर्थी हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्लिक करना होगा सब्सक्राइब बटन पे, बेल आइकन पे प्रेस करिएगा और ऑल पे क्लिक करिएगा तो आपको सारे वीडियो नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। रही बात जो प्रेस रिलीज जो आ रही है कि बिहार टेट और सीटेट के जो सर्टिफिकेट हैं उनके सत्यापन के आधार पे आपको जो है niyojan पत्र वितरण कार्यक्रम किया जाएगा। लेकिन जब आप उस खबर को पूरा पढ़ेंगे तो उसमें जो है लास्ट में एक बात कही गई है कि सारे डॉक्यूमेंट्स का सर्टिफिकेट का सत्यापन हुआ हो और चाहे ना हुआ हो, ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट के सत्यापन का जो फैसला किया गया है niyojan इकाइयों के माध्यम से वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है उससे कोई लेना देना नहीं है। अंततः आपको शपथ पत्र ही देना होगा और कुछ दिनों में आपको शपथ पत्र का फॉर्मेट जो है जारी कर दिया जाएगा। तो कुल मिला जुला करके कहना यही है कि niyojan पत्र का जो वितरण होना है वो पच्चीस फरवरी को हो सकता है या उससे पहले भी हो सकता है और इसके लिए आपका जो आधार है वो शपथ पत्र है, ना कि आपका बिहार टेट और सीटेट का डॉक्यूमेंट सत्यापन। जबकि उसमें यह भी कहा जा रहा है कि पंचानवे परसेंट डॉक्यूमेंट्स का ही वेरिफिकेशन हो पाया है, लेकिन वो भी जो है संदेह के घेरे में है, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि सीटेट के डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन वो कर पाए होंगे और बीटेट का डॉक्यूमेंट का जो वेरिफिकेशन है वो भी करना संभव नहीं है क्योंकि वो काफ़ी मात्रा में है। और इस तरीके से अभी तक जितना भी फैसला है वो niyojan इकाइयों के ऊपर छोड़ दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि पच्चीस फरवरी को भी niyojan पत्र का वितरण हो सकता है या उससे पहले भी हो सकता है, लेकिन ये जो फैसला है ये बिहार शिक्षा विभाग ने जो है कुल मिला जुला करके niyojan इकाइयों के ऊपर जो है छोड़ दिया है और उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कह दिया है एक तरीके से कि आपको जो करना है करिए, लेकिन पच्चीस फरवरी तक आपको niyojan पत्र का वितरण करना है। अब देखना यह है कि niyojan इकाइयां क्या फैसला लेंगी, किस चीज को आधार बनाएंगी। और ये नहीं है कि आपके डॉक्यूमेंट का सत्यापन नहीं होगा, डॉक्यूमेंट का सत्यापन का प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा, ऐसा niyojan इकाइयां और बिहार शिक्षा विभाग बता रहे हैं। लेकिन मेरी नज़र में बिल्कुल स्पष्ट है कि अब बिहार शिक्षा विभाग ने ये फैसला लेकर के चौरानवे शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ जो है एक जो ट्रांसपेरेंसी थी उसको जो है ब्रेकअप कर दिया है और यहाँ पर जो है अब फर्जी अभ्यर्थियों की जो है जो ज्वाइनिंग है वो पक्की है। और मुझे लगता है कि जैसे दो हज़ार ग्यारह बारह में या उससे पहले जो फर्जी शिक्षक बहाल हुए थे जिनके एक लाख फोल्डर आज भी गायब हैं, और वही चीज़ जो है अब चौरानवे शिक्षक बहाली प्रक्रिया में दोहराई जाने वाली है।
तो फर्जी शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन भी कंफर्म हो गया है। ये बिल्कुल स्पष्ट है कि अब जो है फर्जी शिक्षक अभ्यर्थी शिक्षक बन सकते हैं, क्योंकि बिहार शिक्षा विभाग के पास ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है और वास्तव में पूरे भारत में ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है कि वे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को एक महीने दो महीने में कंप्लीट कर सके, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो। दूसरी तरफ यह है कि एजुकेशन माफिया एजुकेशन माफिया के चलते भी इसमें जो है व्यवधान पड़ रहा है, क्योंकि किसी भी ट्रेनिंग कॉलेज का अगर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फेल होता है या किसी भी डिग्री कॉलेज का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फेल होता है तो उसमें जो लोग जुड़े होते हैं उनका जो लेवल होता है वो काफ़ी हाई लेवल होता है और उनकी पहुंच काफ़ी ऊपर तक होती है। तो कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ा प्रमुख कारण निकल के आ रहा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को न करने के पीछे। अब जहां तक बिहार टेट और सीटेट के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात है तो वो गवर्नमेंट बॉडी का है तो वो उसको ट्रस्ट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं ग्रेजुएशन की जो डिग्री होती है, चाहे बोर्ड के जो सर्टिफिकेट होते हैं और उसके अलावा जो आपके टीचर ट्रेनिंग कॉलेज के जो सर्टिफिकेट होते हैं, मैं उनको अभी भी जो है संदेह के घेरे में रखता हूँ और संदेह की नज़र से ही देखता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं वो फर्जी हैं और रहेंगे। क्योंकि आप देखते हैं कि अच्छी खासी संख्या में फर्जी अभ्यर्थियों पकड़ हुई है और जो पिछले वर्ष का जो डाटा है, जो पिछले नियोजित शिक्षकों का डाटा है, वो एक लाख फोल्डर गायब हैं। एक लाख फोल्डर की संख्या काफ़ी बड़ी होती है। इसका मतलब ये है कि एजुकेशन माफिया के दबाव में आके कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट सत्यापन का काम जो है फेल हुआ है। बिहार शिक्षा विभाग ने हाथ खड़े कर दिए हैं। फिलहाल आपको शपथ पत्र के आधार पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट माना जाएगा और niyojan पत्र का वितरण आपको पच्चीस फरवरी से पहले भी हो सकता है, पच्चीस फरवरी तक भी हो सकता है। लेकिन अब ये स्पष्ट है कि niyojan पत्र आपको मिलने वाला है और आप विद्यालय में योगदान जो करेंगे वो जो थर्ड फेज की जो शेष काउंसलिंग है उनका जब ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा उसके बाद ही कर पाएंगे, उससे पहले नहीं कर पाएंगे। इस वीडियो में मुझे इतना ही कहना था। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद नहीं आया होगा। वीडियो अगर पसंद नहीं आया तो वीडियो को जो है डिसलाइक करिएगा और शेयर मत करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी मत करिएगा। तो जल्दी मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।